Welcome dear students. Today our topic is covalent radii. हमने टॉपिक शुरू किया था स्टूडेंट्स periodicity of properties में हमने atomic radius के बारे में पढ़ा था कि atomic radius कैसे ग्रुप और पीरियड में अपना अमल करता है। तो स्टूडेंट्स हमने पढ़ा था कि पीरियड में जो है आप देख सकते हैं कि पीरियड में ये जो नीचे जाता है तो ये इसका जो ट्रेंड है ये इंक्रीज़ हो रहा है। क्यों? हमने ये भी डिस्कस किया था क्योंकि इसमें नंबर ऑफ शेल जो है वो एक्स्ट्रा होता है। पहले में के फिर एल एम, इसमें नंबर ऑफ शेल ज़्यादा होते हैं, इसलिए इसमें जो है atomic radii है ये इंक्रीज़ होता है। लेकिन स्टूडेंट्स ग्रुप में जाते हैं बिल्कुल इसका उलट होता है। आप देख सकते हैं लिथियम 1 फिर 0.89 फिर 0.80, यानी आहिस्ता आहिस्ता ये डिक्रीज़ हो रहा है। और इसके भी हमने पढ़ा था स्टूडेंट्स कि इसमें क्या है कि क्योंकि शेल तो वही है लेकिन इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स की तादाद बढ़ रही है, तो इसकी वजह से ये एक दूसरे की तरफ ये पुल करता है, यानी न्यूक्लियस जो है इन, इसमें प्रोटॉन की तादाद भी इंक्रीज़ होती है इलेक्ट्रॉन के इंक्रीज़ होने के साथ, तो ये क्या करता है, ये शेल को अपनी तरफ पुल करता है, जिसकी वजह से एटॉमिक या एटम का साइज डिक्रीज़ हो जाता है। अब हम पढ़ेंगे स्टूडेंट कि covalent radii में क्या काम करता है। Covalent radii यानी जो covalent bonds बनाते हैं उसका जो रेडियस है उसे हम covalent radii कहते हैं। तो covalent radii यानी covalent bond होता कौन सा बॉन्ड है स्टूडेंट्स, तो जब कोई भी एटम दूसरे एटम से शेयरिंग करता है तो उसको हम कहते हैं covalent bond. अब इसका जो रेडियस है इसके बारे में पढ़ते हैं कि वो कैसा होता है। तो जो one half of the distance between the nuclei of two similar atom of the same molecule containing a single covalent bond, यानी वन हाफ यानी आधा हिस्सा of the distance between the nuclei, nucleus के दरमियान ऑफ टू सिमिलर एटम, दो एक जैसे एटमों के दरमियान ऑफ द सेम मॉलिक्यूल, एक जैसे मॉलिक्यूल का containing a single covalent bond, जिसमें सिंगल covalent bond हो। यानी दो, अब यहाँ देखते हैं स्टूडेंट्स के दो मॉलिक्यूल्स ने आपस में बॉन्ड बनाया हुआ है, यहाँ पर ये दो मॉलिक्यूल्स ने आपस में बॉन्ड बनाया हुआ है। अब इस मॉलिक्यूल्स के अगर देखते हैं आप तो हमें पता है कि भाई रेडियस जो है वो यहाँ से लेकर यहाँ तक के फासले को हम रेडियस कहते हैं। लेकिन ये आपके स्टूडेंट्स आपके पास ये covalent bond है तो इसमें इस वाले न्यूक्लियस के रेडियस से लेकर इस वाले न्यूक्लियस तक ये जो फासला होगा उसे हम कहेंगे covalent radii. तो देयरफॉर इसलिए the bond distance between the two atoms, जो बॉन्ड का फासला होगा दो एटमों के दरमियान, यानी ए और बी, ए को हमने नाम दिया ए का, ए को हमने नाम दिया बी का, इनके दरमियान का जो फासला है जो आप देख सकते हैं डी से डिस्टेंस, ये फासला is the average of the lengths A A and B B. तो ये एवरेज है उस लेंथ का ए ए और बी बी के दरमियान, यानी ए और बी बी का मतलब कि ए से लेकर ये माइनस ए और बी से लेकर ये माइनस बी, तो इनके दरमियान का जो ये फासला होगा यानी ए से लेकर बी तक का जो फासला है उसे हम कहेंगे covalent radii.
यहाँ स्टूडेंट आप देख सकते हैं covalent radius R is equal to D upon two यानी डायमीटर का हाफ। और डायमीटर हमें पता होता है स्टूडेंट्स कि वो क्या है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा फासला, इसे हम कहते हैं डायमीटर। तो डी अपॉन टू ये इसका फॉर्मूला है। अब स्टूडेंट्स अगर हाइड्रोजन के ही लेंगे तो, तो covalent radius of H two यानी हाइड्रोजन टू, तो हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स हमने लिए तो उसको हमने क्या कर दिया, टू पर उसको हमने डिवाइड कर दिया ये। अब स्टूडेंट्स एग्जाम्पल ऑफ हेलोजीन। अब हेलोजीन्स में क्या है, यानी क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, जो सेवन नंबर का पीरियड है उसे हम हेलोजीन्स कहते हैं। अब हेलोजीन्स में क्या है तो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस यानी न्यूक्लियस के दरमियान का फासला और बॉन्ड लेंथ यानी covalent radius. अब यहाँ पर आप वन फोर्टी थ्री पी एम यानी पिकोमीटर, और इस तरह फिर आपके पास यहाँ पर आ जाता है ब्रोमीन का, फिर ये आपके पास क्लोरीन का, यहाँ पे आपके पास ये आयोडीन का। ये मुख्तलिफ covalent radii है कि आपको यहाँ पर जो <coughs> सॉरी covalent radii आपको यहाँ पर स्टूडेंट्स दिखाए गए हैं। यहाँ पर उसकी मेजरमेंट भी लिखी गई है, यानी कि फ्लोरीन का जो मॉलिक्यूल है एफ टू ये वन फोर्टी थ्री पिकोमीटर है, फिर जो ब्रोमीन का है वो टू ट्वेंटी एट पिकोमीटर है, यहाँ पर स्टूडेंट्स आपको ये दिखाया गया है। और यहाँ पर जो क्लोरीन का वन नाइन्टी नाइन, फिर यहाँ पर जो आयोडीन का टू सिक्सटी सिक्स पिकोमीटर, ये आपको इसका डिस्टेंस दिखाया गया है। तो ये इसका जो बॉन्ड लेंथ है, इसकी बॉन्ड लेंथ आपको दिखाई गई थी। और जो covalent radius है स्टूडेंट्स ये सेवेंटी टू पिकोमीटर ये, अ, फ्लो, अ, फ्लोरीन का है, वन फोर्टी फोर पिकोमीटर ये ब्रोमीन का है, हंड्रेड पिकोमीटर ये क्लोरीन का है और वन ट्वेंटी थर्टी थ्री।